हेलो, नमस्ते, कैसे हैं आप सभी? जैसा कि सर्दियों के सीज़न ने दस्तक दे दिया है और दिन होने लगे हैं काफ़ी ज़्यादा छोटे, बट हम गृहिणियों के लिए काम तो उतना ही है, वही किचन का काम, वही डेली की रूटीन। तो इन सारी चीज़ों को हम कैसे मैनेज करें, आज की इस वीडियो में मैं आपके इन्हीं सारे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने वाली हूँ, बताने वाली हूँ कि सर्दियों के छोटे दिन में भी आप अपने किचन को किस तरीके से मैनेज करें ताकि आप हर सीज़न को परफेक्टली एंजॉय कर सकें। तो बिना देरी करते हुए आज का ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग सा वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। Let's start. तो मेरे घर में ब्रेकफास्ट में क्या बनेगा ये सातों दिन का रूटीन बिल्कुल तय है। मोस्टली मेरे यहाँ साउथ इंडियन खाना काफ़ी ज़्यादा बनता है, जैसे इडली हो जाता है, उपमा हो जाता है, उत्तपम हो जाता है, जो मैं सूजी से बनाती हूँ, और उसके साथ और उसके साथ जनरली बनती है बादाम की चटनी। तो इन सारी चीज़ों को अगर हम पहले से प्रिपेयर करके रख ले तो हमारा काफ़ी ज़्यादा समय बच सकता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक पैन में सबसे पहले स्प्लिट चना डाल दिया है, उसके बाद यहाँ पर मैंने डाला है बादाम। इन सारी चीज़ों को हम रोस्ट करेंगे, अच्छी तरीके से ड्राई रोस्ट हमें करना है। वेल, मेरे साथ ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा होती है कि Winter के सीज़न में मुझे सुबह उठने में अक्सर देरी हो जाती है, हम थोड़े से लेज़ी हो जाते हैं और सुबह भी लेट से होता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में सूजी को भी मैंने रोस्ट कर लिया है ताकि ब्रेकफास्ट में इन सारी चीज़ों को रोस्ट करना, फिर ग्राइंड करना, फिर इन्हें दही के साथ मिलाना, इन सारी चीज़ों में समय बच सके। आप भी अगर इन कामों को अपने किचन में पहले से निपटा के रख ले तो आपके ब्रेकफास्ट बनाने का समय काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा, बच्चों को टिफ़िन देना भी आसान होगा और आपकी चीज़ें बिल्कुल मैनेज हो जाएगी। अच्छा, जब तक ये रोस्ट हो रहा है मैं आप लोगों को दूसरा हैक शेयर करती हूँ। सर्दियों के सीज़न में बर्तन धोना एक बहुत ही बड़ा टास्क है। वैसे मैं क्या करती हूँ कि अभी मैं एक ही टाइम बर्तन धोती हूँ। मैं रात में सोने से पहले सारे बर्तन को क्लीन करके अपने किचन को क्लीन करके सोना पसंद करती हूँ। गर्मियों में दो बार बर्तन धोती हूँ और सर्दियों के सीज़न में इसे मैं एक बार कर देती हूँ। बट कितना भी हम करें हमें हाथ में ठंडक काफ़ी ज़्यादा लगती है। एक तो ठंडा पानी होता है, हाथ में रफनेस भी आ जाती है। तो उसके लिए आप इस तरीके का हैंड ग्लव्स ज़रूर ही पहने जब भी आप बर्तन वगैरह वॉश करते हैं। ऐसा करने से क्या होता है कि पानी का कांटेक्ट आपके हाथों पे नहीं लगता है, आपके हाथ रफ होने से बच जाते हैं, प्लस हाथों में ठंडक लगना, बीमार पड़ना, ये सारे प्रॉब्लम से भी आप छुटकारा पा सकते हैं। और ये एक स्क्रॉच बाइट का ग्लव्स है जो मैंने स्मार्ट बाजार से परचेज़ किया है। आप देख सकते हैं बर्तन धोने के बाद मेरे हाथ बिल्कुल ड्राई है जैसे पहले थे, जिससे बीमार होने का प्रॉब्लम भी कम्प्लीटली सॉल्व हो जाता है। क्योंकि अगर हम बीमार होंगे तो और ज़्यादा हमारे घर में काम बढ़ जाएंगे और फिर सारी चीज़ें कम्प्लीटली डिस्टर्ब हो जाएगी। अब यहाँ पर मैंने बादाम को देखा तो बादाम अभी तक रोस्ट नहीं हुआ था, तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा हैक आप लोगों के साथ और शेयर करना चाहती हूँ कि आप इसमें पानी की छींटे मारें।
पानी के छींटे मारने से बादाम बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं। वेल, जैसे कि मैं बता रही हूँ कि आपको टाइम सेविंग कैसे हो, तो ये भी एक टाइम सेविंग हैक है कि मूंगफली को जब भी आप रोस्ट करें तो उसमें पानी के छींटे मारते रहे, जिससे बादाम अच्छी तरीके से रोस्ट हो जाएंगे। जैसे देख सकते हैं अच्छी तरीके से छिलके निकल रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर आप दो तरीके अपना सकते हैं। एक तो आप यहाँ पर इसे अभी ही ग्राइंड करके रख सकते हैं और जब आपको आप बादाम की चटनी खानी रहे तो ठीक इसमें सिर्फ पानी मिला दे। अदरवाइज़ आप सारी चीज़ों को इस तरीके से रोस्ट करके किसी डब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं और जब आपको चटनी खानी हो तब आप इसे ग्राइंड करें। ये कम्प्लीटली आपके ऊपर है कि आप किस तरीके से अपनी चीज़ों को मैनेज करते हैं। सेम इसी तरीके से सूजी भी अच्छी तरीके से रोस्ट हो गया है, उसके कलर थोड़ा बहुत चेंज हो गया है, तो यहाँ पर मैं इसे एक डब्बे में करके रख रही हूँ। सूजी को रोस्ट करके रखने के दो फ़ायदे हैं। एक तो आपका ब्रेकफास्ट जल्दी बन जाएगा, टेस्टी बनेगा, प्लस सूजी की जो सेल्फ लाइफ होती है वो भी बढ़ जाती है। यानी सूजी में जो कीड़े लग जाते हैं, सूजी में जो जाले आ जाते हैं, वो सारे प्रॉब्लम से भी यहाँ पर आप कम्प्लीटली फ्री हो सकते हैं। तो ये मेरी ब्रेकफास्ट की प्रिपरेशन हो गई, जिससे मेरा काफ़ी ज़्यादा समय बच गया। अच्छा, मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में शेयर किया था कि तुलसी के जो पत्ते होते हैं अगर उसमें मंजर आ जाते हैं, वेल ये हमेशा होता है सर्दियों के दिनों में कि तुलसी के पत्ते में मंजर आ जाते हैं। उसे मैं हमेशा सजेस्ट करती हूँ कि उसे आप कट करें ताकि आपकी तुलसी के पौधा अच्छी तरीके से ग्रो करे और इन मंजर और पत्तों को आप अपनी चाय मसाला बनाने में यूज़ कर सकते हैं। पिछले वीडियो में मैंने आप लोग को बताया था कि मैं आगे आने वाले वीडियो में इसकी डिटेल वीडियो शेयर करूँगी। तो आज मैं बना रही हूँ चाय मसाला जो कम्प्लीटली हेल्दी है और ये आपके चाय के टेस्ट को तो बढ़ा ही देता ही है, साथ ही चाय एक हेल्दी चाय बन जाती है, जिससे गले में खराश हो गया, आपको अगर सर्दी है तब आप इसे लेते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलता है। यहाँ पर मैंने एक पैन में सबसे पहले लिया है इलायची, उसके बाद यहाँ पर मैंने डाला है लौंग। लौंग को डालने के बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ जावित्री। ये कम्प्लीटली ऑप्शन है, अगर आप जावित्री डालना चाहें तो, तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे स्किप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने डाला है दालचीनी दो स्टिक की, और उसके बाद ये जो तुलसी का मंजर है और पत्ते हैं कुछ, वो मैं इसमें डाल के अच्छी तरीके से इसे ड्राई रोस्ट करूँगी। गैस की आंच बिल्कुल कम रखेंगे और इसे हम चलाते रहेंगे और उसके बाद जब सारी चीज़ें अच्छी तरीके से ड्राई हो जाए तब इसे एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसे अच्छी तरीके से हम ग्राइंड कर लेंगे। नाउ हमारा होममेड चाय मसाला बनके तैयार है, जिसे आप चुटकी भर भी अगर अपनी चाय में डाल देते हैं तो उसका टेस्ट तो काफ़ी ज़्यादा इन्हांस हो ही जाता है, प्लस उससे आप बहुत सारी बीमारियों से रिलीफ भी पा सकते हैं। तो ठंड के दिनों में ये सारे Hacks आप ज़रूर ही फॉलो करें। अच्छा, हम सभी किचन में काम करते हैं, लेकिन स्मार्ट वे में किचन में काम करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके लिए आप यूज़ करें अच्छे अच्छे टूल्स, ऑर्गेनाइज़र और इस तरीके के गैजेट। तो ये एक चॉपर है जिसे मैंने मीशो से परचेज़ किया था और इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से हमारे सारे वेजिटेबल्स कट हो जाते हैं। वेल, चॉपर के मार्केट में बहुत सारे वेरिएंट अवेलेबल है। एक जो रस्सी टालने वाला होता है, लेकिन मैं बहुत सालों से उसे ही यूज़ कर रही थी, लेकिन उसमें कॉमन प्रॉब्लम ये आ जाती है कि उसकी रस्सी बहुत ही जल्दी टूट जाती है।
अब मैंने स्विच कर लिया है इस तरीके के चॉपर पे जो कम्प्लीटली हैंडी है, इजी टू यूज़ है और इससे बहुत ही परफेक्ट आपके किसी भी तरह के वेजिटेबल चॉप हो जाते हैं। क्योंकि ठंड के दिनों में क्या होता है, हमारे पास टाइम कम रहता है, हम अपनी चीज़ों को मैनेज करना पड़ता है, तो इससे अच्छा है कि कुछ स्मार्ट गैजेट को यूज़ करें जो आपके काम को आसान बनाए और जिसका यूज़ करके आप एक परफेक्ट होम मेकर आसान तरीके से बन सकते हैं। Winter के सीज़न में मार्केट में इतने ज़्यादा वेजिटेबल्स अवेलेबल रहते हैं, साग हो जाता है, पत्ती हो जाती है, मूली हो जाता है, गोभी हो जा गोभी हो जाता है, गाजर हो जाता है, लेकिन अगर हम अपने वेजिटेबल्स को सही तरीके से ना रखें तो उसकी हालत कुछ ऐसी हो जाती है। आप देख सकते हैं कि अभी मैं कुछ दिनों से काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब थी, इसलिए अपने घर पर बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रही थी और जब आज मैंने अपने वेजिटेबल्स वगैरह को देखा तो उसकी हालत हो गई थी ऐसी, क्योंकि मैंने इसे सही तरीके से नहीं रखा था। तो आज आपके साथ वेजिटेबल्स को स्टोर करने के बहुत सारे Hacks बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो क्या करें कि अपने वेजिटेबल्स को अच्छी तरीके से धो के अपने काउंटर टॉप पे लगा ले और उसके बाद जो वेजिटेबल्स को आपको लगता है कि उसके पत्तों को आपको रखना है उसे पत्ते को आप रखिए। रखने का भी एक तरीका है। वेल, ये जो मूली है उसके पत्ते मैंने सोचा था कि मूली की बहुत ही अच्छी सब्जी बनाऊंगी, लेकिन ये पत्ते सूख चुके हैं तो मुझे इसे कट करके हटाना पड़ेगा। सिर्फ मूली मैं रखने वाली हूँ अभी। उसके बाद अपने वेजिटेबल्स, अपनी सब्जियों को स्टोर करके Fridge में रखने के लिए आप इस तरीके का आप इस तरीके के शॉपिंग बैग का यूज़ करें। अगर आपके पास इस तरह के शॉपिंग बैग नहीं है या इस तरीके की चीज़ नहीं है तो आप यहाँ पर पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। पेपर में भी रैप करके, न्यूज़पेपर में रैप करके आप अपने वेजिटेबल को लंबे दिनों तक फ्रेश रख सकते हैं और उसके बाद वेजिटेबल आपके फ्रेश रहेंगे। वेल, मैं वीक में दो बार वेजिटेबल घर पे लाती हूँ, एक तो संडे हो जाता है और एक हो जाता है थर्सडे या कभी-कभी फ्राइडे हो जाता है। और जहाँ जैसे Winter में सब्जियाँ काफ़ी ज़्यादा सस्ती हो जाती है, लेकिन ये गलती आप लेकिन ये गलती आप बिल्कुल ना करें कि अगर सब्जियाँ सस्ती मिल रही है तो आप उसे बल्क में ले आए। जितनी आपके घर पे ज़रूरत है उतनी ही सब्जियों को आप परचेस करें जो आप फ्रेशली कंज्यूम कर सके। तो मैं गर्मी हो या सर्दी दो बार ही सब्जियाँ घर पे लाती हूँ और उसे इस तरीके से स्टोर करके रखती हूँ ताकि मेरी सब्जियाँ लॉन्ग लास्टिंग फ्रेश रहे और सरसों का साग हो या मूली की पत्ते, उसे मैं सही तरीके से इंजॉय कर सकूँ। सो, इस तरीके से आप अपनी चीज़ों को मैनेज भी कर सकते हैं, टाइम की सेविंग भी कर सकते हैं, पैसों की भी सेविंग हो जाती है। तो क्यों ना इन Hacks को सर्दियों में अपनाया जाए और अपनी लाइफ को आसान बनाया जाए। And that's all for today. मैं प्रिया आप लोग से फिर से मिलूंगी एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लाने वाली हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।